चलो कोई नीव स्टाट करते हैं तो सबसे पहले मेरे बात द्रहां से सुनो जो हम चैप्टरर बाइब चार्ट करने जा रहें बायो मोलेक्यूल्स सबसे पहली बात है यह सबसे स्कोरिंग मतलब इस चैप्टर में कोशन सिंपल आदा स्कोरिंग है इसी है जितने नोट्स करवाँगा कोशन करवाँगा वो कर लिए तो तुम्हारा अभी भी कोशन गलत नहीं होगा यह मैं गरांटी ले तो बिल्कुल अच्छे से क्लियारिटी के साथ करेंगे हर चीज को समझें कुछ रट्टा नहीं मरवाँगा यकीन मानो ठीक है क्योंकि तुम मै सब्सक्राइब कोई चीज पर कभी क्रैमिंग पर तुम्हें जोड़नी ड़ा हुआ तो जो चीज समझाने वाले हो पक्का समझा की आगे बढ़ेंगे चाहे हमारा थोड़ा टाइम लग जाएगा लेकिन बीना समझाए आगे नहीं बढ़ेंगे तो हम इस्ट्रू कैसे पढ आ रहा हूं दो पेज्क कि देटीए ठीक है तो मैं तुम्हा शूंजादों हो उसको भी नोट मत करो कुछ वह नहीं है. अभी. प्रोपन टीन Preis के दूँगा जब यह धी पाठावी खतम हो जाएगा 15 मिनिट के आसपास उसके बाद तुम दो तीन पेज छोड़के मेरे साथ साथ continue करोगे उसके बाद जो सारा कुछ है वो पिल्कुल conceptual चीज है ठीक है बस 15 मिनिट के बाद तुम मेरे साथ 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 सब नोट करोगे बस यह सबसे पहली बात आती है सबसे पहली बात आती है मेडिकल वाले तो खुश हो जाएंगे यह तो हमें चैप्टर आते हैं ठीक है लेकिन यह थोड़ा सा chemistry point of view से तो इतना over confidence मत करना लेकिन हां तुम्हें basics बता हूँ ठीक है सबसे पहले बता दो biomolecules क्या होते है जल्दी बोलो किसी को आईडिया है कि भायमolecules क्या होते हैं थोड़ा वह तूटा फूटा बता दो कोई दिक्कत नहीं मैं बिल्कुल देशी भाशा में हर चीज समझाओंगा ठीक है तुमने वैसे मैंने एक test discuss किया ही था महां तुमने देखी लिया होगा ठीक है हम बिल्कुल उसको सीधी भाश्या में समझेंगे हां बहुत बढ़ी है बेटा कृति का जो आप बोल रहे हो वह थोड़ा सा तुमने कार्वाइड्रेट की डेफिनेशन बता तो यह कुछ भी नहीं है अभी समझा रहा हूं यह वाला जो सारा रफ काम होगा समझने क के लिए है ठीक है नोट्स मैं तुम्हें प्रोपर भेजूंगा देखो बिल्कुल अच्छे साफ से नोट्स मिलेंगी उसको नोट कर लें ना ठीक है अभी वस मैं समझा रहा हूं ठीक है तागी टाइम वेस्ट नाव नोट करने बता है ठीक है कुछ भी नहीं है बाय मोलीक जो बच्चा रशी हॉडत आठेब कर लें तो वह वह रख में कर लें लेकिन यह मत नोट नोट करना यह कुछ कुछ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से वें और वह ऊब्र chaos ठीक है, maintenance वगेरा के लिए responsible होते हैं, ठीक है, simple दी बाजता है, इस पर जाद आप जोडने देंगे, ठीक है, यह हमारी maintenance, growth वगेरा के लिए responsible होते हैं, examples क्या है इसके, examples होगे carbohydrates, ठीक है, जो हम खाते हैं, आलू बर-बर के खाते हैं न, मोटे होने के लिए, ठीक है, carbohydrates होगे, proteins ह होगे, ठीक है, protein हम खाते है, body बनाने के लिए, ठीक है, हमारी growth के लिए, lipids होगे, vitamins होगे, यह सारे मेरे क्या है, biomolecules के example है, ठीक है, एतनी बात clear है, बोलो, तो हम time waste ना करते हुए, सबसे पहले हम carbohydrates को पढ़ेंगे, क्योंकि सबसे important है, ठीक है, मैं यह लगा लो कि 70-80% हमे carbohydrates ही पढ़ने है, ठीक है, क्योंकि सबसे important है, तो हमारा heading डालेंगे, carbohydrates, ठीक है, मैं समझा रहा हूँ, इसमें, जो लिखना चाहता है, रफ में लिख रहा है, वह भी लिख ले, fair में जो मैं भेजू हूँ, ठीक है, होगी, ही चीजी, बस उसको थोड़ा सा proper definition type में दिया होग ताकि तुम बोर्ट में भी अच्छे मांस लब, तो carbohydrates क्या होते हैं, कोई बताएगा carbohydrates क्या होते हैं, बटा carbohydrates, किसी को बता है, बोलो, और तुम बेटा सुनो, तुम yes की यह भी लिख दोगना sufficient है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यह लिख दिया गरो, ठीक है, मैं समझ जाँग वाली, ठीक है, एक old वाली, medical वाली तो बिल्कुल technical definition दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनको पता है, ठीक है, non-medical वाले को पहली बार complex feel हो रहा होगा, कि वरना तो non-medical वाले complex feel करते हैं, क्योंकि उनको integration derivative में दिक्कत होती है, यह तुम्हारा chapter पूरा medical वालों के लिख लिख ताकि तुम थोड़ा superior feel कर पाऊ, ठीक है, तो सबसे पहले है, कुछ old definition है, ठीक है, old definition यह कहती है, old definition हमें यह कहती है, जो molecules को मैं CX, H2Y की form में represent कर पाऊं, वो मेरे carbohydrates होते हैं, बहुत समझे हैं, मतलब hydrates और carbon भी बहुत सकते हैं, ठीक है, old definition के साफ से यह होते हैं, ठीक है, तो अब एक बात बताओ, यह definition फिर ना rule out हो गई, ठीक है, यह rule out हो गई, rule out क्यों हो गई, क्योंकि कई ऐसे compounds है, जो हमें पता है, वो carbohydrates नहीं है, लेकिन उनका formula यही है, जैसे example के तोर पर देखो, जो मेरा acetic acid है, acetic acid, acetic acid को इस form में लिख चाहूं, C2, H2O, पर twice, बोलो हाई है न, अगर मैं इसको ऐसे लिख पा रहा हूं, तो यह carbohydrate होना चाहिए, लेकिन गली का बच्चा बच्चा जानता है, यह मेरा carbohydrate नहीं, यह मेरा acetic acid है, बोलो समझ रहे हो, ठीक है, तो यह वो हो गया, ठीक है, एक और example है, देखो, यह तो हो गया, जिनका formula इसके जैसे है, लेकिन carbohydrate नहीं है, लेकिन कुछ ऐसा example भी है, जैसे C6H12O5 है, ठीक है, इसका general formula इससे match नहीं कर रहा है, लेकिन यह मेरा carbohydrate होता है, बोलो समझ रहे हो, मतलब की एक तरह से लगा लो, कि ऐसे compounds है, जिनका formula इससे match कर रहा है, लेकिन कुछ ऐसे भी है, जो carbohydrate है, लेकिन match नहीं कर रहा, ठीक है, इसका नाम होता है Rabbinos, ठीक है, इसका नाम क्या होता है Rabbinos, ठीक है, बताओंगा, आगे सारा तुम्हें याद करवा दूँगा, जैसे periodic table याद कराते हैं, याद करा दूँगा, इन सब के नाम बगाया, कोई दिख रहा है, ठीक polyhydroxy, ठीक है, polyhydroxy, aldeides, orchidone, ठीक है, polyhydroxy, aldehyde, orchidone, विचार optically activate, समझ रहे हो, बोलो समझ रहे हो, मतलब की मेरे, वो compounds, जिसके अंदर काफी सारे hydroxy groups होंगे, मतलब की OH groups, ठीक है, मतलब polyhydroxy aldeide होगा, या polyhydroxy ketone होगा, लेकिन ये जरूरी बात है कि वो optically active होगा, बोलो समझ रहे हो, बोलो हाँ या ना, obvious ही बात है इतना समझ गे ना, जिसके अंदर एक aldeide group या ketone group होगा, साथ में बहुत सारे मेरे के आओंगे, hydroxy group, लेकिन वो optically active होगा, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, इसके code definition बनती है, कि अगर मैं किसी compound को, ठीक है, किसी भी compound की hydrolysis करूँगा, ठीक है, hydrolysis, और फिर वो मुझे ये चीज़ दे दे, तो वो मेरा क्या होजाए, और अब क्लासिफिकेशन पर चलते हैं, थोड़ी सी, इसकी classification पर चलते हैं, ठीक है, classification हम तीन टाइप पर करेंगे, ठीक है, सबसे पहले क्लासिफिकेशन में किस बेसी पर करूंगा तो मुझे क्या मिल रहे हैं पुझे परसंट का निक है कि वैटा यह कुछ होगता है यह कुछ नहीं है यह नहीं है किसी गर बात के लिए लिए लिकादा तो अब ध्यान दो इदर क्लासिफिकेशन ऑन दब वेसी दो है टीक है ट्रोड़क्ट तो यह मेरे तीन टाइप के होते हैं ठीक है मौनोसेकृईट्स और फिक है ओलीगोसेकृइट्स ऑर ग्यानीग जो मैडिकल वाले हैं तो कूद कूद के अंसर दे रहे हैं ठीक है और उसके पर मेंरे कौन से आते हैं उसके पालद आते हैं मेरे पॉली सेक्राइट्स . ठीक है मेरे तीं टाइब के होता है ठीक है मोनो ओलीगो और या अब इसमें ध्यान दू मेरे जो मोनो होते है उसमें क्या होता है अगर मैं पानी में डालूख़ा न इनको तो यह मुझे कोई परडौक्ट नहीं देंगे तो indirectly मेरे क्या होगे simplest carbohydrates हो गई है मेरे simplest carbohydrates हो गई है वोलो समझ रहे क्यों कि मेरे को hydrolysis पर कुछ product नहीं दे रहे ठीक है oligosacrites क्या होते है जिनको मैं क्या करूँगा पानी में डालूँगा ना hydrolysis करूँगा इनकी ठीक है जब मैं hydrolysis करूँगा तो मुझे क्या 2 से लेके 10 तक monosaccharides मिल सकते हैं मतलब क्या होगा इनको तोड़ने बे मुझे मिलर monosaccharides रहे हैं लिए उनका नंबर 2 से 10 के बीच में होगा समझे लिए oligosaccharides मतलब indirectly 2 या 10 monosaccharides से बनाओ समझे लिए जैसे amino acid वाला थोड़ा होता है तो मैं पता होगा ठीक है प्रोटीन उनक से बनते हैं तो वैसे जब मैं इसको तोड़ूँगा तो मुझे यह मिलेंगे ठीक है और polysaccharides के polysaccharides में क्या कुछ नंबर ही बहुत बड़ा होता है मतलब की 100 से लेके 3000 के अंदर monosaccharides unit मिलते हैं वो मेरे polysaccharides होते हैं बोलो समझ रहे हो ठीक है सेक्राइट बेटा मतलब बस होता है sweet ठीक है कुछ भी नहीं है सेक्राइट मतलब क्या होता है sweet ठीक है यह sugars बोलो सेक्राइट का मतलब sugar हो गया एक तरस ठीक है इक्जामपल्स इक्जामपल मोनो सेक्राइट का अगर मैं देना चाहूं तो ग्लूकोस भी हो सकते हैं इसके मेरे इसके मेरे इसके मेरे इसमापल होते है टिक है अभी तुम्हीं याद हो जाएंगे नो लीगोषाइकर विधा अगे दू तरीके ना खते है जिसको हम आगे Hydrolysis फ़ीदर ना कर पैं वह MONO, जिसकी अगर मैं hydrolysis करूं मुझे 2 से 10 Mono Saccharide मिले वह Oligo और जिसको मैं hydrolysis करूं 600 से 3000 तक मैं सब्सक्सारी ओते हैं, Mono Saccharide मिले वह मुथ पोली Saccharide मैं ओलीगों को आगे मैं 2 में कर सकता ऊटों में और ट्रीमे मुझे दो मिलेंगे ट्राइब में तीन मिलेंगे ग्लेक्टोस ए टिए ग्लेक्टोस ए जुट रिचे ए और इसके जांपल मेरे नम्री कि smartphone तो है सी इस एक सेलुलोस हुगया कि ग्लाइकोजन ओ geared इंसुलीन हो गया बहुत सारे होते हैं हमें जो जनरली पढ़ने हैं यह उसके बाद मेरी बात क्या आती है उसके बाद मेरी बात आती है अगर मैं इनकी on the basis of taste classification करूं अगर मैं टेस्ट के वीच पर classify करूं तो मेरे दो तरीके के होते हैं एक sugar और एक non sugar मतलब बस अलगला classification है अगर मैं मोटा मोटा गोलू तो शुगर मतलब जनरली जो मेरे sweet in taste होंगा खाने में हां मेरा tetrapenta भी हो सकते हैं लेकिन वह पाई नहीं जाते इतने इसलिए हम जनरली दो ही पड़ते हैं ठीक है शुगर वह होते हैं जो sweet in taste होंगे ऐसे carbohydrates जो sweet in taste हो ठीक है और जो non sugar है वो मेरे non sweet in taste होंगे बेसिक तो यह ही है लेकिन इनकी कुछ और properties भी होते हैं जो तुम्हें पता होनी चाहिए ठीक है मतलब कोई पूछे टेज शुगर गोना जो sweet होगी और यह non sweet ठीक है अब इसके example क्या होते है example छोड़ो इसके और properties पहले जान लेते हैं यह मेरे crystalline solids होते हैं ठीक है जनरली crystalline solids होते हैं ठीक है बाकी properties भी main यह property थी वो सबसे पहले यह थी ठीक है और यह मेरे amorphous होते है ठीक है यह मेरे soluble होते है water में ठीक है और यह मेरे completely soluble नहीं होते हैं ठीक है यह completely soluble नहीं होते हैं in cold water ठीक है हम जनरली cold water की बात कर रहे हैं in cold water ठीक है बाकी तो सही है अगर मैं examples की बात करूं example जो सारे के सारे मैंने mono and diesecrites बताया है ना शारे के सारे मोनो डाइ वह मेरे शुगर शमे आते पॉलवे तो तुम्हेरे नौन सुगर में नौन सूर्ण में देसकता है यह वाली तो तुम्हें पता होनी डोन century को समझति mice in omega-man tag it यह non-sweet, यह crystalline, यह amorphous, यह soluble, यह completely soluble नहीं होते हैं, ठीक है, completely soluble in cold water, not completely लिख जाने हैं इसको, ठीक है, इसके example mono-disecrites, इसके example police है, ठीक है, अब ध्यान से सुनो, ठीक है, तुम्हें याद होगा, हम जो चीनी बगएरा खाते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, crystalline होते हैं, तो तुम उसको देख सकते हो, ठीक है, तो वो sugar ही तो होती है, हम उसका नाम भी sugar बोलते हैं, ठीक है, और जो non-sugar है, जैसे हम जो fibers होते हैं, ठीक है, जो cellulose होगा, यह सारे, यह amorphous होते हैं, crystalline नहीं होते, ठीक है, इसलिए non-sugar बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे हो, बोलो, ठीक है, उसके बाद हम एक और तरह से classify कर सकते हैं, जो last classification है, उसके बाद तुम्हें मेरे साथ note करना है, ठीक है, बस ठीक है, बस ठीक है, उसके बाद तुम मेरे साथ साथ चलोगई, ठीक है, एक और classification है, on the basis of reducing nature, बेटा polysaccharides, जो सारे polysaccharides अभी मैंने बताए है, polysaccharides बताए देना, सारे, starch हो गया, cellulose हो गया, सारे, starch हो गया, cellulose हो गया, glycogen हो गया, यह सारे मेर the basis of reducing nature, नाम से तुम्हें पता चल रहा होगा, ठीक है, तो मैं दो तरीके से classify कर सकता हूं, reducing sugar और non reducing sugar ठीक है, तो reducing sugar क्या होते हैं, वो carbohydrates, वो carbohydrates, जो tolens reagent और felling solution को reduce कर देते हैं, समझ रहे हो, नाम से तुम्हें पता चल रहे हैं, feel कर पा रहे हो, ठीक है, मतलब की reducing sugar क्या होते हैं, जो tolens और felling solution को reduce कर सकते हैं ठीक है, ठीक है, अब इसका reason क्या है, ठीक है, अभी reason छोड़ो, और non reducing क्या होते हैं, जो tolens और felling solution को reduce ना कर पाएं समझ रहे हैं, बोलो ठीक है, तो अब ध्यान लखना ठीक है, अभी धर ध्यान से सुनना, ठीक है, इसका reason क्या होते है, reason reason सुनलो, ठीक है, इनका अंदर aldehyde या ketoning group होते है ठीक है, जो की free होते है, ठीक है, free भी होना चाहिए न, ठीक है, जो की free होते है इन्देर, हैमी एसिटल और हैमी किटल फॉम, यह वाली बात तुम्हें अभी समझ आ जाई, जब structure बता हुआ, ठीक है, अभी बास समझ लो, की उनके अंदर aldehyde, या ketoning group होता है, ठीक है, free इन्देर, हैमी हमी एसिटल और हमी किटल फॉम, ठीक है, अभी तुम्हें समझ आ जाएगा, की ketone वाला भी मैं क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है, अभी तुम्हें यह वाली बात को न, अभी थोड़ी सी आगे जागे समझ आएगी, ठीक है, ठीक है, उसके लिए थोड़ा सा patience लखना बड़े इन सब के अभी structure हो गया, तुम सब जारोगे, ठीक है, की होते ही के हैं, सब पता चल जाएगे, ठीक है, सुक्रोस पेटा यह जो चीनी हम खाते हैं न, वही होती है, ठीक है, उसके बाद no reducing क्या हो जाएंगी, ठीक है, इन में से कोई भी हो सकता है, ठीक है, इन देर hemiacetal य ठीक है, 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 इसके examples भी लिख ले न, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इसके examples भी लिख ले न, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इसके examples भी लिख ले न, ठीक है, ठीक है, और सारे polysaccharides तो मैं तुम्हें बस मोटा मोटा समझा रहा हूँ बाकि जो notes के अंदर जब तुम पढ़ोगे पूरा clear हो जाए हूँ ठीक है समझे तो आगे बढ़ते ठीक है है मी acetyl मतलब होता है बेटा देखो यह acetone होता है नहीं acetone यह acetone कहा रहा हूँ यह aldeide होता है इसमें अगर मैं एक OR लगा दूं यहां OR तो यह मेरा single bond हो जेगा और यहां H लग जेगा यह मेरा hemiacetal होता है reducing example बताया तो है सारे के सारे mono और disaccharides except sucrose sucrose मेरा disaccharide होता है लेकिन यह मेरा reducing नहीं होता ठीक है तो मतलब sucrose होना चाहिए था क्योंकि यह die है लेकिन यह नहीं होता अभी reason आगे बदा चल जाएगा थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा अभी तो बस हमने definitions की बात किये हाँ तो अब तुम्हारी बारी आगी pen उठालो और मेरे साथ-साथ लिखो तुम्हारे लिए मैं ऐसे पढ़ा रहा हूं ताकि तुम भी साथ-सा लिख सको ठीक है बना मैं तुम्हें चोड़ दो तीन पेज चोड़ दो ठीक है मतलब है तीन एक पेज यह उससे अगला और उसके सामने वाला ठीक है तीन पेज वन टू थ्री बस आगे जो पढ़ाऊंगा उसके भी भेजूंगा लेकिन तुम्हें साथ-सा नोट करना ठीक है अब आज नहीं बेजूंगा देखते हैं वरना तुम नोटी नहीं करते हैं आगे नोट सब तुम मेरे साथ-सा बनाऊगे क्योंकि यहां इसके आगे वाला तुम्हें अगर मेर साथ-साथ नहीं बनाऊगे तो तुम सीखनी पाऊगे ठीक है तुम्हें अगर सीखने तो हैडिंग डालो मोनो सेक्राइट्स तेखेव इनकी नेमिंग कैसे होती है इनकी नेमिंग का दियान देना इनकी नेमिंग कैसे होती है कुछ महीं नहीं है फंक्शनल ग्रूप प्लस ओस ठीक है इनकी ऐसे नेमिंग होती है एक्जामपल देखो माल लो मेरा कोई अलडियाइड है उसमें अगर वह कार्वो हाइडियर के साथ मिलते है तो उसका नाम क्या हो जाएगा एल्ड फंक्शनल ग्रूप उस तो नाम क्या हो गया उसका एल्ड ओस बोलो समझ रहे हो ठीक है अगर यह की टोन आ जाए प्लस कार्वोड़ाइड तो उसका नाम क्या हो जाएगा किटो बोलो समझ रहे हो बोलो हाई यह के एंस तो होगा अगर वो क्या होगा उसके अंदर यह किटो एक्स बोलो समझ रहे हो कि अगे अगर मैं है ले रहा हूं शीट्री सिक्सल को छी इसका नाम बताऊ इसका नाम बताऊ उना है मेर殿 इसका नाम बता क्या होगा कि हए यहां पर एल्डो बिलोre हो क्या होगा ना एल्टो ट्रायोर्स क्या हो जाएगा औरॉलडोत्राइज यह कीटो ट्रायोस दौल razo समझ रहे हो बोलो है या ना में झखैंअ है अब हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले लुकॉस के बारे में टिकल ह्लॉकोस जो तुम्हारा फेस्वरेट होता है थह बच्पन स्टार्ट करते हैं तो ग्लूकोस के बारे में सबसे पहले इसकी प्रिप्रेशन पर आते हैं प्रिप्रेशन इतना इंपोर्टन नहीं है बस थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कहां से हम ग्लूकोस को प्रिपेर करते हैं इसलिए कहा हो मैं साथ-साथ लिखोगे जितनी प्रैक्टिस होते तो अगर मैं बस तुम्हें दिखाता जाओं और एक्शन तो तुम्हारा कोई फायदा निसमें स्क्रीन शेर से नहीं आए वरना तुम्हारा दो दिन में चाप्टर खतम कर देता मुझे मैं चाहता हो तुम सीखो तो सबसे पहले फिर प्रिप्रेशन की बात करते हैं तो सब तुम्हारा अगर मैं उसकी और उसका करता हूं अशिव मीडियम है अच्छ ऄज ним कि तो मुझे हिभ आप शिशगति अ दूरा मयं दो बार लिग दिया रहा है तो आपने तो बार लिग दिया तो ध्यान अच ना यह मेरा ग्लूकोस है और यह मेरा फ्रक्टूस है अधिक्या बताओं इनके स्ठ्ट्च्च्र अब बताओं नियुकाफ पहले थोड़ा वो शस्पेंस रहने चाहिए तभी मज़ा आते एक मैरा ग्लूकोस है और एक मेरा फ्रक्टूस है थीक है बोलो समझ तो इसका अगर कोई नाम लिखना चाहिए तो ग्लूकोस को हम डेक्स्ट्रोस भी बोलते हैं ठीक है कभी बाद पूछ ले अगर या ग्रेप शुगर भी बोलते हैं तो यह कॉमन नेम होगा एक तरह से कभी काम आ सकते हैं बोलो इतनी बात क्लियर है बोलो कितनी मत क्लियर है कि हम इसको स्को असके बना सकते हैं हम इसको स्चार्ज से भी मना सकते हैं यह थit है हम इसको स्चाइब स्चार्ज का फोम आए अब देनरा नो तो यह मुझे क्या देता है एन ग्लूकोस मतलब क्या हो गया इस चीज़े तुम conclude कर पा रहे हो कि मेरा search glucose से बना हो है यह चीज़ समझ पा रहे हो सचार्च मेरा glucose से बना हो है तब ही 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 हीज़यो मतलब क्या होत असको तोड़ दो और मेरा tsukrose है वो मेरा glucose बना हो है पुर लो इतनी बात क्रेए hack इतनी है या तंच नियुक्ष हो रहे हो इस मुझे इक अब बात आती है में मुद्धा उम्या ग्लूकोस गूकोस कर रहा हूं इसका स्रॉक्चर क्या है जानना चाहते हो ना इसका स्ट्रक्चर क्या होते हैं तो अगली हेडिंग है स्ट्रक्चर और ग्लूकोस तो हम स्ट्रक्चर और ग्लूकोस इतनी असानी से नहीं बताऊंगा मैं तुम्हारे साथ CID की टीम बनेगे सारे क्लूज लेंगे क्लूज लेने के बाद हम पताएंगे स्ट्रक्चर के ग्लूकोस तो हम देरें धीरे हर एक क्लूप को ढूनेगे क्टिक है कौन दया बनेगा कुछ गड़बढ़ है नहीं करना यहां पर सीधे रहना टीक है तो यहां पर अब हम इस्ट्रक्चर और ग्लूकोस तो सबसे पहले तो देखो थोड़ा वाए ठीक है एसी भी बनोगे बहुत बढ़ी है तो देखो मैं क्या करूंगा मालो मेरा मैं तुम्हें जनरल फॉर्मला फिर भी आइडिया दे देता हूं ठीक है ताकि तुम्हें लिखने ही प्रेक्टिस हो मेरा ग्लूकोस ऐसा होते हैं अभी मैं तुम् वह सकता हूं मैं लिखा मैं ब्लूकोस को इसा ना दिखाता मैं बोले थोढ़ा मैंदर मैं उन्यरी डाला और मुझे यह मिल रहे एक ब्लूकोस खहने ना आफ चाहीगा तो में बताना रिडूसिंग नेचर होता है। अ कर देते हैं। तो तुम इससे क्या कॉंग्लुड कर सकते हैं। तुम्हें इससे यह पर चलती है न? कि ग्लुकोस के अंदर छे कारवन होंगे। बोलो हाई है न? अगर मैं तुम्हें ग्लुकोस का प्रेजेंट वो समझे रहे इतनी बात कि दैट आर लिंक्ट इन स्टेट चेन बोलो समझे टैंप्रेचर बात की इतना इप्रेट नहीं अगरे इस ट्रेट चेन में ना होते तो यह मुझे नहीं से लिखेंगे टिके डिके करने को मैं तुम्हारे साथ-साथ इसले लिख रहा हूं ताकि तुम भी लिखो वरना तुम्हें लगता है कि वह हम बाद में लिख लेंगे टिके मैं इसले साथ-साथ तुम्हारे लिख रहा हूं और मैं तुम्हें नोट्स में पढ़वा देता ओर्गैनिक पढ़के नहीं होती तुम्हें थोड़ा आइडिया लग जाता इससे बाकि अगर तुम मान लो ग्लूकोस के अंदर बने डाला म तुम मैंने क्या कॉंक्लूड गिया सी इडी बन जाओ थोड़ा सी इडी वाला दिमाग इसके अंदर पक्ता चे कार्बन होंगे जो की लंभी चेन में प्रेजेंट है ठीक है बोलो समझ गये बोलो समझ गये ठीक है अब मैं आगे बढ़ रहा हूं अगला देखो तुम कि यह मैंने सब्सक्राव रहता है अगर मुझे कौई Sher was my sign mo ऐसे मत करो कि तुम बहुत थो लो लिख रहे हैं मैं साथ साथ लिख रहो क्यों की वड़ना फिर मतलब ताइम अगर कंपड़ गया दियां दो अब मुझे बता दो अगर मेरे को किसी चीज यह डाला और मुझे यह मिल रहे हैं तो तुम में बना देता हूं ठीक है प्रैक्टिस होथी दिहाएगा तुम्हारे तो अगर मैं इसके अंदर ऐसे लिख देता हूं तो दूबारा चलो तो देखो मेरा क्या है तो तो तुम मुझे बताओ मुझे क्या मिलेगा कुछ भी नहीं होगा सीएच डबल बॉन और पहले मैं तुम्हें कॉंक्लूड कर रहा है उसके वाला मैं बना रहा हूं ठीक है पहले हमने सी आईडी वाला दिमाग लगाया है तो मेरा क्या बन जाएगा ग्लूपोस का उखजाई मैं ठीक है ग्लूपोस का उखजाई एसे तुम एचसी डालोगे तो क्या मिलेगा मुझे एसे डालने पर क्या मिलेगा मुझे सी एच यहां पर मेरा ओच लग जाएगा और यहां लग जाएगा समझेगा न कैसे होता इतना तुम्हें आइडिया ही तो मैं इसले उस पर जोड नहीं दे रहा है सबको पता ना यह कैसे आ रहा है सबको आइडिया है ना देखो कुछ भी नहीं किया अगर मैं इस पर सी एन डालूँगा तो यह यहां जाएगा यह उपर जाएगा यही चीज लग गया और ओ उपर गया साइड में तो यह मतलब एक कारवन बढ़ गया मेरे रिंग में चार पांच चे साथ हो गए हां नुकलोफिलिक एडिशन ठीक है तो लिख लिया तुमने इट इंडिकेट्स प्रेजेंस ओफ कारवनील गुरूब बोलो समझ गे कुछ भी नहीं है वेटा अगर मेरा कोई भी कंपाउंड ओग्जाइम या साइनो हाइडरिन दे रहा है तुमने एलडेट की टोन जैप्टर में पढ़ा होगा तो उसके अंदर पक्का कोई कारवनील गूप प्रेजेंट होगा वही रियक्शन देते हैं गश्रहरं समझ को यह पॉलंग है क्टरों जैनिर अगली रियक्शन पर चले अगली रियक्शन पर मानलो मिरा कोई मैं में में कुछ मी नहीं है यह मेरा उख्जाइम ऐसा देखो यह ना तो यहां पर मेरा क्या हुआ यहां पर डबल बॉन एन एच लग जाते हैं तो यहां पर मेरा कुछ भी नहीं होता हम एप समझ गया ना यह तो तो मारी और और इसमें वोटर डाला तो और मुझे यह यह मिल रहे मतलब कि एक ग्रूप मेरा ओक्सिडाइज हो गया कार्बोनिक कार्बोक्सलिक एसीड में तो उस्ते मुझे क्या पता चलता है पक्का एक प्रेजन था इसले मैं इसको उल्टा बनारो ठीक है ताकि तुम उसको रिलेड भी कर पा हूं मतलब क्या हो गया पक्का यहां पर कोई एक प्रेजन था तभी ऑक्सिडाइज हो पाए तो मुझे क्या मिला इसका नाम ग्लूपोनिक एसीड होता है याद रखना तो यह मुझे क्या इंडिकेट कर रहे है यह इंडिकेट कर रहे है दा कार्बोनिल ग्रूप कि इस एल्डियाइड समझगे अम मतलब मुझे पता चल गया कि टोन नहीं है इसमें एल्डियाइड है बोलो समझगे बोलो इसके अंदर हम अगर वैसे कंसंट्रेटीड अचनोथरी डालते हैं तो ध्यान रखना तो भी मुझे क्या मिलता है सी ओएच कंसंट्रेटीड अचनोथरी जो होता है वो तुम अच्छे दे बता है इसको भी औक्सिडाइज करतेगा प्राइमरी वाले को ठीके तो फिर इसकी जेगा पर वह कई पर एक भी दे सकता है तो बात एक ही है ठीक है तो ध्यान रखना एक चो बी यार भी हो सकता है अगली रियक्शन पर आते हैं अगली रियक्शन पर आते हैं मालो मेरा यह ठीक है यह ठीक है यह ठीक है यह हम यहां से कॉंक्ल्यूड करेंगे अगर मैं मैं कि टालूगा तो मुझे बता दो क्या आएगा इसेटीड नहीं गरते हैं कुछ मिनिया ओच की जिगह लग जाएगा सब्कों बाता है कुछ मिनिये करें का एसेटीड नाइड राइट टाल तो मेरा यहां पर बन क्या जाएगा शीए च्छ औख हुआ यहां से तुम्हें किया चीश पता चल रही है कि इसके पांच भेक्रेंट हो रहे हैं इतनी वात समझ और tá यहां से मैं क्या कर रहा हुए मेरा क् onions कर रहा है gefारार Deاع प्रेजेंस ओफ फाइव ओएच ग्रूप्स ये भी और ध्यान दो एक और चीज ये मुझे बता रहे है और वो सारे के सारे ओएच ग्रूप अलग-लग पोजीशन पर है तब ही मुझे ये मिल रहे है ठीक है और अजो ऑच ग्रूप्स और प्रेज़न्ट भास मतलब कि सारे जोए वो डिफ्रेंट कारवन अटम सब्रेज तने बाद समझागे वो हो जो टीक अभी पोजिशंस अभी पता चल जाएगी टीक है ये थो हमने थोडा बहुत आइडिया लिया ठीक है तुम इतने बड़े मतलब इसका इसका बनाना चाहूं कि अगर मैं इसका बनाना चाहूं ग्लूकोस का तो एक तरह से देखो द्यान से बनाना वे साथ साथ बनाना टीक है क्या होंगे छे कारबन होंगे 1,2,3,4,5 और 6 मैं सासाथ बना इस लिए मैं तुम्हार साथ चल रहां ये में जो कस चाह्त होने वाला ल dobr question says now मितलब सबसे पहले सबसे उपर मेरा कौन होगा और इसके बाद यहां पर यहां पर कर्बन यहां पर दो कर्बन और यहां ठीक है लास्ट कारवन पह अगर मेरा ओज उसको हम नंब देते है डिq ध्यान एक टार ragवा ? जो अगर मेरा ओज राइड साइड पर आ रहा हो तो इसको हम ड होलते है अब एकोर बनाते हैं दो तरह के क्यों होते हैं ठीक है एकोर ऐसكنछ बना लो तो एक है मेरा वन टू थ्री फोर फाइफ शिक्स अगर सेकिंड लास्ट कारवन पर मेरा ओच लेफ्ट साइड में तो उसका एल से नाम स्टार्ट होते हैं यह मतलब उनकी वह होती है जैसे तों स्टेरियों में बढ़ते हो ना ठीक है उनके नेमी ठीक है यह वह डी होता है य यहाँ नेमी यहाँ इस बात का द्यान दे ना ऑगे घ्लूकोस ग्याश ग्लूकोस ब्हस मैं लगधा ज्यजदा क्लियारिटी ठीक है लिखन है ग्लूकोस तो पेपर में कभी ऐसा ना कर देना आ इसलिए मैं यहां पर एन कहीं के देता लेकिकर ने मने स््टार्टिंग में इसलिए नहीं गखेक्योंकि भूधन films दूनने लग जाते आप दूमें पता चलरहा कि हाँ यहां पर हो तो हम उसको D glucose बोलते हैं ठीक है second last carbon पर अगर right पर हो ठीक है मतलब की carbon OH on right side of second last carbon second last carbon ठीक है और L में मेरा क्या हो जाता है वो left side में हो जाता है बोलो समझ रहे हो तो मेरा L हो जाता है clear हो गए इतनी बात बोलो हाई है न ना ना बेटा यह small d इससे ना वो कर ले ना यह दोनों लग चीज़े होती है यह दोनों लग है यह लग है तो यह वारा हम बात कर लेता हूं ठीक है इनकी family के बार में तोड़ा सा तो heading डाली लो ठीक है d and L configuration d and L configuration अ अधिक है जो मैं बताए देता हूं वैसे बताए दिया तो ध्यान लग ना इस मेरा d and L configuration का standard कोन है standard है मेरा ग्लीस्रेल्डी आइड ग्लीस्रेल्डी आइड मतलब क्या हो गया इसकी वज़सी ड और L configuration का concept आए ठीक है तो मतलब ग्लीस्रेल्डी आइड का मेरा standard है standard है इस्टेंडर्ड ग्लीस्रेल्डी आइड कोन्फिग्रेशन बोलो इतनी बात क्लियर है एतनी बात क्लियर है ठीक है राइड रड्यों यह थी मेरा घुछ अगर ऐटह hehe मेरा उयत-उठ और एख लाइड साइड पर आज तो ऊबर आज़ साइड इग्लीस्रेल्डी है अगर ल absolument स्मयज हो जाना इसका है वकिक्व वेधनिंगिस्रेट ने पार समय रहे हो मैं भलतनी वाद समय ग्रुए कि वोलो जो समझ रहा है ताकि तुम्हें ओष पर ध्यान जाए ठीक है मैं तुम्हारे लिए यह नहीं लिग रहा। ताकि तुम्हें ओए ज्यादत यारिटी से दिखे तो लेख लो जो में डीकोंफिगरेशन होती है उसमें क्या होता है ओए ग्रूप of last Chiral Carbon Last Chiral Carbon Last Chiral Carbon is on the right side ठीक अभी तुम सोच रहे होगे कि सर अभी आपने उपर बोला था कि Second Last Carbon क्योंकि जो मेरा Second Last Carbon होता है वह ही तो Chiral होता है Last और तो Chiral ही नहीं होता ठीक है तो दोना मैं Confused मत हो ना बात एक ही है समझ रहे हो न ठीक है तो मैं जो last chiral carbon है वो automatically second last carbon ही होते है ठीक है तो L configuration क्या होती है मेरी OH group of last chiral carbon on the left side तो मैं short में लिख दिया तुम लिख लेना बोलो इतनी बाद clear है बोलो ठीक है और जो तुम बोल रहा है न डेक्स्ट और रिटेटरी लिवर रिटेटरी उसको हम दिणोर बस साइन से करते हैं ठीक है वो अलग चीज न ठीक है अगर प्लस सइन होता है तो मुझे क्या बताते है dextral otator you मैं और माइनश साइन क्या बताता है मुझे लिव위 DIRECTOR मोला समझ ड हो इस बात का द्यान डेना ठीक है डीए मेरा small d होगा स्मोल ल ध्यान लखना जरूरी नहीं है डी कॉंफिग्रेशन वाला स्मोल डी होगा समझ रहे हो मतलब कि डी कॉंफिग्रेशन वाला प्लस में गुमाई ऐसा कोई रूल नहीं है यह हम एक्सपेरिमेंट से देख सकते हैं बोलो समझ रहे हो तो यह मिस्कंसेप्शन मत करना अगर मैं इसके अंदर है ओफो डालता हूं एक्स सबसे पहले मुझे बता दो कितने मुझे अच्छा यह डालने पड़ेंगे पहले तो इसका आशर देता हूं कितने मेरे एच्छा यह फॉर यूज होंगे ज्यान ने सोचे बेटा थोड़ी सी गल्पी कर रहे हैं तुम मतलब कि जल्दी बोल रहे हो सोच के नहीं बोल रहे हैं कितने होगे पांच हाँ अब बच्चों ने सही आंसर दिया है एक्सी वैल्यों होगी फाइव ठीक है तो जब मैं इनको तोड़ूंगा तो देखो मेरा सबसे पहले क्या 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 बनेगा बताओ जिए चो किसमें करवाट होगा फिसमें होगा साथ में मुझे चार क्या मिलेंगे HCOH ठीक है प्लस इसका मुझे क्या मिल जाएगा HCHO ठीक है तो मेरे ये सारे बोलो समझगे बोलो हाई या ना समझगे ठीक है अब बात आती है कि ये जो मेरा open structure था ना open structure ठीक है इसको में open structure बोलता हूं जो भी हम पढ़ रहे थे ठीक है उसी कुछ limitations थी लिमिटेशन लोग ऑपन structure मतलब की जो भी हमने open structure पढ़ा open chain वाला मतलब उसको open chain structure बोलते है ठीक है उसी कुछ limitations थी ठीक है उसी कुछ limitations थी बेटा क्या बेटा ये D और L जो होते है न तुमने ग्रूप ने मना है nature में ऐसे exist करते हैं ठीक है तो एक लिमिटेशन कुछ होती है मुझे एक बार बता दो अगर glucose के पास LDI है तो उसे 2,4 DNP test देना चाहिए था बोलो हाई या न देना चाहिए था बोलो मेटा पर आयोडी कैसी काम क्या है सारे बोंड्स को तोड़ो देखो ये में जो सारे बोंड्स है न एक दो तीन चार पाँच सारे बोंड्स को तोड़ो और OH-OH लगा दो दूनों तरह ठीक है उसके बाद जो प्रोड़क्ट बनेगा वो तुम्हें दिख जाएगा समझ के लेकिन नहीं दिया इसने ठीक है इसको एडिशन प्रोड़क्ट देना चाहिए था इसके साथ बोलो एडिशन प्रोड़क्ट इसको याद करो यह तुम बहुत इंपॉड़न रियक्शन पढ़ते हैं इसको ठीक है टेस्ट में भी काम आती है लेकिन इसने यह भी नहीं दिया ठीक है तो भाई देना चाहिए था इसको शीफ्स टेस्ट सबको पाता है शीफ्स टेस्ट सबको पता है यह भी LDAT में टेस्ट होता है इसने यह भी नहीं दिया ठीक है और जो इस ग्लूकोस का पेंटैसिटेट था पेंटैसिटेट अभी मैं तुम्हें बना गे दिए था ना पेंटैसिटेट जो अगर मैं उसको पेंटैसिटेट बनाता हूं उसने रियक्ट ही नहीं किया does not react विद हैड्रोक्सिलमीन मतलब उसको आईड्रोक्सिलमीन से तो रियक्ट करना चाहे था क्योंकि हमारा अगर यह नहीं दे रहा था इसका मतलब कुछ लोच है ठीक है दया कुछ तो गड़बड है सोचो सोचो तो यहां से यहां से मेरा जन्म हुआ साइक्लिक स्ट्रक्ट्चर ओफ्ट अब इतनी बाच है अब देखो बहुत सिंपल ही चीजी तुम्हारे तुम्हें ऐसे समझा दूगा रट्टा निमर्वाना समझने पर जोर देंगे ठीक है तो सबसे पहले मेरे साथ glucose का structure बनाओ डी-glugose का ठीक है चलो बनाओगे मेरे साथ तो सबसे पहले मेरा क्या होता है उपर एल्डियड होता है ठीक है फिर एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच और यह मेरा च्छे ठीक है लास्ट मेरा राइट पर आएगा उसके बाद कुछ भी नहीं करना ठीक है उसके बाद मेरा क्या है यह यहां पर आएगा थर्ड पर मेरा यहां मतलब कि बस थर्ड पर मेरा लेफ्ट पर रहेगा बाकी सारी जगा राइट ठीक है अब बेटा मेरा लेफ्ट पर आएगा बाकी सारी जगा मेटा एडिशन प्रोड़क्ट एनने एच एसो त्री एनने एच एसो त्री के सोडियम पाय सलफाइड अब बेड़ा मैं है इसलिए नहीं बना रहा है तुम्हें कंफ्यूजन हो जाती है अब तुम्हें पदा जब रहे हैं है एची है ठीक है ओएच पर फोकुस जा रहे है अ यहां पर चला जाए क्योंकि तुम्हें पता है अगर यह वाला यहां जाएगा तो सिक्स मेंबर की रिंग बनेगी और वही स्टेवल होती है ज्यादा सबसे तो इस वाज़त से जो फिफ्ट कार्बन है ना उसका ओएच जो है वह इस पर अटैक करेगा अब एक बाहा जब यह खुलेगा ओ नेग बनेगा तो ओ नेगीटीश लेगा ऐसा भी ऑसकता है यह झांबब बोंड हो यहां फ inputs हो था तो यहां पर दो possibility है तो यहांपर इ साथ शлом और यो इस इस प्रेक करेगा तो मैं उसको ऐसा दिखाए तो इस पर टैक किया तो इस वो को इस से जोड़ दिया इसको कारवन ना माले ना कई बच्छों को लगता है जोइंट आगे कारवन हो गई यह बस ओको मैंने कनेक्ट किया ऐसे बोलो इतनी बाद समझ रहे हो यह भी कारवन नहीं है कोई तो यह कारवन यहां से स्टार्ट हो र इहां पर थहां ठीकर科 पर कहा ता यहां पर फूर पर कहा था यहां पर और फाई वाला तो इसम्में यूज और बोल इतनी बाद समझ रहे हो अध्यगों मोलेक्र आशक कि जो मेरा ओटijo यहां पर है ठीक है वो केस्ट क्या बनेगा बिल्कुत सेम है कुछ भी नहीं करना दुबारा से बनाओ वन टू थ्री फोर फाइव और यह मेरा सी एश टू ठीक है नंबरिंग के साथ बनाओ कभी गलती नहीं होगी अगर नंबरिंग उड़ा तो गलती गलती होगी ठीक है तो यहां पर बाकी लेना यहीं यहां तो सेम वहें बनाने अनषी है प्लो लेत क्लियर है सब मुछ भी नहीं है हमने उनको बस अटैक करवाया है ठीक है बोलो क्लियर है इतनी बात बोलो क्लियर है सबको आगे बड़े बना लिया सबने साथ साथ बनाया ना मेरे तब ही मैं यहाँ पर इसलिए ऐसे पढ़ा रहा हूं ताकि तुम साथ साथ बना पाऊ बोलो ठीक है अब ध्यान से सुनना अब एक और बात बताने जा रहो ठीक है एक और बात बताने जा रहो ध्यान से सुनो यह तो मेरा D-glucosy है तो यह भी मेरी D होगी यह भी D होगा ठीक है उससे तो कोई लेना देना नहीं लेकिन अब ध्यान से सुनना अब यह जो मेरा chiral carbon नया बना है यहाँ पर तुम्हें chirality दिख रही है यह right पर हो गए left पर तो इसका मतलब इन दोनों के नाम different होने पड़ेंगे अगर यह right पर आता है राइट पर उसका नाम होता है अगर वह right पर आता है राइट पर उसका नाम हो जाता है अलफा है लेकिन actual नाम क्या होनाच जाएगा इसका पायरेंस अग्रक्णोर होता है अटे सा होता है इसा होता है तो इसका ऐसा साई स्ट्रक्चर बन जाता है तो इसलिए इसका नाम पाइरन से थोड़ा मतलब क्या हो जाता है एक तरह से उसको वहां से उठाया गए है नाम में तो इसका नाम क्या हो जाएगा ग्लूको पाइरनुस बहुता इतनी बात समझ रहे हूं लुव्टा इपता इसलिए फीटर तो इसके जाथा दिख रहा है तो इससे पाइरनोस बोल देते हैं अब तुम्हें यहाँ पर एक बात बताओ ठीक है तुम्हें यहाँ पर हैमी एसिटल लिंकेज दिख रही है है हमी एसिटल क्या होता है यही तो होता है कि सी ओ एच ओ आर यही तो होता है हुझ तो यहां पर यह हैं मिन्य केज आप तुम्हें देखो यहां पर अभी याद्व के टोन तो रहा निए अगर यह यह इन पर नहीं रहा इसी वज़से यह टेस्ट नहीं थी बोलो चमका नहीं चमका बोलो चमक गया इसको कारबन ना माल ले ना दुबारा बोल रहा हूं कारबन नहीं है यह तो रीजन क्या हो गया लिख ले ना due to hemiacital linkage यह मेरी hemiacital linkage है न है मैं आइसितल linkage they didn't give above test जो भी हमने उपड़ टेस्ट लिखे तो हम यहीं पर एंड करते हैं आज़ी क्लास तो यह रीजन था कि यहां पर लडेट बचा ही नहीं जब लडेट ही नहीं है तो भाई यह टेस्ट क्यों देगा समझते हो इसी वजह से इसने hemiacital test मतलब यह टेस्ट क्या होता दुबारा बना देता हूं ठीक है बच्चे तुम इनको रिलेट नहीं कर पाते थेक है है यह हंए ऐसी चलोग कर है ठीक है समझ गे तो यहां आप से अब इसको रिलेट कर सकते हो इतना यह सारे कि वेटा जल्दी हो जाएगा कोशिच करेंगे जल्दी हो जाए यह जीट गए तुम कि वेटा राइट में लिखे हैं मैं इने अलफा इसको अलफा नाम देते हैं जब राइट पर होता है कि अब अब इन्युमार एक तर जो एपिमर है वह स्पैशल टाइप आप फैनोमर ही होता है तो वह कल्प बताऊंगा आज तो नहीं बागी कोई अभी तक कोई आउट है तो पूझे देखो बेटा ध्यां से सुनो एलकोज का ग्रूप शिफ्ट नहीं हो रहा है ध्यां से सुनो मेरी बाद ठीक है मालों यह मेरा क्या कार्बन ठीक ऐसे अगर मैं यहां पर क्या करता हूं यहां पर मैं एक ऐसका करता हूं ट्रफ कराता हूं ट्रेस का अ तो बाकिया तुम्हारी नेक्स्ट क्लास का भी टाइम हो गया तो थोड़ा रेस्क्स लेलो कोई डाउट है तो मुझे पर्सनली बेद नहीं नहीं वह कारवन की वज़ा से आया है कि ओके चलो मिलते हैं